हम लोग देखेंगे Homoeopathic Materia Medica में अनदर मोस्ट इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक दवा symphytum ऑफिसिनालिस या symphytum ऑफिसिनैल। ये जो मेडिसिन है homeopathy में बहुत ही स्पेसिफिक क्लिनिकल कंडीशन में यूज़ होती है और जो बहुत सारे लोग जानते भी होंगे, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे क्लिनिकल कंडीशन हैं जब इसको आप यूज़ कर सकते हैं मदर टिंचर फॉर्म में एंड लोअर पोटेंसी में। मार्केट में लोअर पोटेंसी में अवेलेबल है, six thirty two hundred one M power में अवेलेबल है एंड मदर टिंचर फॉर्म में अवेलेबल है। ठीक है, तो symphytum का क्लिनिकली क्या इंडिकेशन है सभी होम्योपैथ डॉक्टर जानते होंगे, स्टूडेंट भी जानता होगा जब हमने अपनी उन्हें ड्यूरिंग ग्रेजुएशन में पढ़ा होगा। symphytum का यूज़ वन एंड ओनली आप यूज़ करते हैं बोन फ्रैक्चर। जब भी हड्डी टूटती है, जब भी हड्डी टूटती है उस हड्डी को ठीक करने के लिए, उस हड्डी को जोड़ने के लिए, उस बोन को जोड़ने के लिए, फ्रैक्चर को जोड़ने के लिए symphytum का यूज़ करते हैं। symphytum का यूज़ मदर टिंचर फॉर्म में करेंगे तो बहुत ही इफेक्टिव होता है फ्रैक्चर ऑफ बोन को हील करने के लिए। जनरली क्या होता है, जब क्लिनिकल प्रैक्टिस में जब पेशेंट क्या होता है देखते हैं आपकी पेशेंट जो है फ्रैक्चर का डायरेक्टली आपके पास नहीं आता है, पहले तो वो डॉक्टर के पास, एलोपैथ डॉक्टर के पास जाएगा और वो अपना फ्रैक्चर को ठीक कराने के लिए वो प्लास्टर बनवा लेगा। ठीक है, डायरेक्टली नहीं आ पाता है। कई बार ऐसे फ्रैक्चर होते हैं जो बहुत माइनर होते हैं, फ्रैक्चर की डिमांड नहीं होती है, उस कंडीशन में भी पेशेंट कई बार आपके पास आ सकता है, तब आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा बात करते हैं second most important clinical condition, non union fracture, non union of fracture. Fracture जुड़ नहीं पा रहा है, दवा चल रही है, मेडिसिन चल रही है, ट्रीटमेंट चल रहा है, लेकिन तब भी बोन नहीं जुड़ पा रही है। तो ऐसी कंडीशन में homeopathy में एक दवा है symphytum. कई बार क्लिनिकल प्रैक्टिस में देखा है कि पेशेंट, ये पेशेंट आपके पास आएगा कि भैया वो बोन नहीं जुड़ पा रही, डॉक्टर ने सब कोशिश कर ली, एलोपैथ डॉक्टर ने कि भाई सब कर चुका उसमें, लेकिन तब भी वो जुड़, जुड़ नहीं पा रही। हो सकता है ओल्ड एज हो, हो सकता है डायबिटीज़ हो, ऐसी बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, पैथोलॉजिकल कंडीशन जो, जो बोन को जोड़ने से रोकती है या डिले करती है बोन को जोड़ने से। तो वैसी कंडीशन के लिए symphytum मदर टिंचर फॉर्म में आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही इफेक्टिव है। तो कितना भी पुराना, यदि आपकी हड्डी नहीं जुड़ी हुई है, कितनी पुरानी हो, तो आप पेशेंट को ले सकते हैं, symphytum आपको देना पड़ेगा, लेकिन जितना पुराना हो उतना लंबे टाइम तक आपको देना पड़ेगा, जो बोन को जोड़ने में हेल्प करता है। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं ट्रॉमेटिक इंजरी ऑफ आई। आंखों में यदि आपको चोट लग जाए, ठीक है, ट्रॉमेटिक इंजरी हो जाए, तो ट्रॉमेटिक इंजरी के कारण आंखों में जो भी इंजरी हुई है, जो भी चोट लगी है, उसके लिए आप symphytum यूज़ कर सकते हैं। symphytum वेरी इफेक्टिव, अ, मेडिसिन है आंखों की चोटों, आंखों में होने वाली चोट के लिए। आर्निका से भी अच्छी दवा है, आर्निका मोन्टाना भी हम सोचते हैं यदि ब्लंट इंजरी हो जाती है, लेकिन आपको पहले symphytum के बारे में सोचना चाहिए और यहाँ पर आप लोअर पोटेंसी भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत इफेक्टिव रिजल्ट आपको मिलेगा। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं ऐसा वुंड, ऐसा वुंड जो, ऐसा घाव जो पेनिट्रेट करता है हड्डी को, मतलब ऐसा घाव जो बोन को भी इन्वॉल्व कर ले, बॉडी में कहीं पर भी ऐसा आपको वुंड हो गया, ऐसा घाव हो गया है जो, अ, घाव अंदर घुस के बोन को भी इन्वॉल्व कर ले, बोन को भी पेनिट्रेट कर ले, तो उसके लिए भी symphytum से अच्छी कोई दवा नहीं है। यदि आपको सिंपल वुंड है लेकिन वो पेनिट्रेट होते होते आपने हड्डी को भी इन्वॉल्व कर लिया, जनरली आप बात कर सकते हैं जैसे डायबिटीज़ वाले पेशेंट होते हैं उनको क्या होता है, आ, जो डायबिटिक अल्सर हो जाता है उस कंडीशन में हो सकता है, तो symphytum आप दे सकते हैं। सेकेंड, जो पेशेंट बहुत लंबे समय से बिस्तर में सोया हुआ है, ठीक है, उन, उनमें भी क्या होता है ड्यू टू प्रेशर कारण क्या होता है वुंड फॉर्म होते हैं और जो हड्डी को इन्वॉल्व करने लगते हैं, तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो किसी भी कारण से यदि आपकी हड्डी इन्वॉल्व हो गई है वुंड के कारण, या, या हम बोलेंगे हड्डियों में वुंड फॉर्म हो गया है, एक कंडीशन हो सकती है कि आपके बोन्स में क्या हो गए हैं, वुंड फॉर्म हो गए हैं, लाइक ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस का पेशेंट होता है उसमें यदि बोन ट्यूबरक्लोसिस है तो कई बार क्या होता है वुंड्स में, मतलब बोन में क्या होता है वुंड फॉर्म हो जाते हैं, वहाँ पर पस फॉर्मेशन होने लगता है, तब भी आप symphytum यूज़ कर सकते हैं। तो वह आपके बोन में वुंड बन जाए तो यूज़ कर सकते हैं, या पेनिट्रेटिंग मतलब वुंड हो, जो वुंड आपके हड्डी में नहीं है लेकिन वो आजू बाजू वुंड जो है वो हड्डी में घुस जा रहा है, तो आप यूज़ कर सकते हैं symphytum मदर टिंचर फॉर्म में। एंड वुंड को क्लीन करने के लिए आप कैलेंडुला मदर टिंचर का यूज़ करें उसको लोकली क्लीन करने के लिए, लाइक एंटीसेप्टिक। ठीक है, आगे बात करते हैं जॉइंट पेन। जॉइंट पेन के लिए भी symphytum बहुत ही इफेक्टिव है, खासकर नी जॉइंट। आप विशेषकर याद रखें क्लिनिकल प्रैक्टिस में बहुत सारी दवा आप यूज़ करते हो, लेकिन symphytum को आप यूज़ करके देखिए एक बार। जॉइंट पेन, यदि किसी को जॉइंट पेन हो रहा है लंबे समय से, किसी भी कारण से हो, चाहे लिगामेंट इंजरी के कारण हो, चाहे यूरिक एसिड डिपोजिशन के कारण हो, चाहे रोमेटिज्म के कारण हो, चाहे बोन में क्या हो गया एकदम से वो चिपक गई हैं उस कारण से हो, ठीक है, या उनके बीच का जो लिक्विड वो खत्म हो गया तो उस कारण से, किसी भी कारण से जॉइंट स्पेसिफिक नी जॉइंट की हम बात करते हैं, उसके लिए बहुत इफेक्टिव हो। खासकर ऐसे पेशेंट जिसकी ओबेसिटी, मतलब जो मोटे होते हैं उन लोग के नी जॉइंट में भी दर्द होता है, तो symphytum क्या करता है उनके नी जॉइंट्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है, ताकि उनका जो ओवर वेट है, मान लेते हैं कि वो पाँच फीट का है, मतलब उसका वेट पचास किलो होना चाहिए, लेकिन किसी कारण से उसका वेट एट्टी के जी, थर्टी के जी ज़्यादा है, तो उस थर्टी के जी वेट को टॉलरेट करने के लिए जॉइंट को स्ट्रॉन्ग करना होगा, और स्ट्रॉन्ग करेंगे symphytum का यूज़ करके। तो symphytum जॉइंट पेन्स पे काम करता है, स्पेसिफिक नी जॉइंट पे वो काम करता है। ठीक, नेक्स्ट बात करेंगे इंजरी टू टेंडॉन्स, यदि आपको किसी भी बॉडी के कहीं भी टेंडॉन्स में इंजरी हो जाए, टेंडॉन्स में इंजरी हो जाए, लिगामेंट्स में इंजरी हो जाए, खासकर क्या होता है आपके एल्बो जॉइंट, जो लोग एथलीट्स होते हैं या जो प्लेयर्स होते हैं स्पोर्ट्स करते हैं, उनके यदि हाथ का ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो उनके एल्बो जॉइंट में, सॉरी एल्बो जॉइंट में, और यदि जो पैरों का ज़्यादा यूज़ करते हैं तो नी जॉइंट के जो लिगामेंट्स होते हैं उनमें कई बार क्या होती है, इंजरी हो जाती है, जिस कारण से जब वो मूवमेंट करते हैं यंग एज में ही तो उनको नी जॉइंट में, एल्बो जॉइंट में पेन होता है। ठीक है, एंकल जॉइंट में भी उनको पेन हो सकता है due to ligament injury, due to tendons injury. तो टेंडॉन की इंजरी हो तब भी symphytum यूज़ कर सकते हैं, लिगामेंट इंजरी हो तब भी symphytum यूज़ कर सकते हैं। कुछ दिन आपको लगातार दवा देनी पड़ेगी। ठीक है, तो बहुत सारे पेशेंट आते हैं आपकी नी जॉइंट के जो लिगामेंट और टेंडॉन्स की जो इंजरी होती है उसके लिए तो बहुत ही लाजवाब रिजल्ट देती है symphytum. ठीक है, आगे बात करते हैं अल्सरेटेड सर्फर सरफेस। यदि बॉडी में कहीं आपको अल्सर फॉर्म हो गया लेकिन वो जो अल्सर है वो क्या है, हील नहीं हो रहा है, वो हील नहीं हो रहा है। ठीक है, तो जब आपकी बॉडी में कहीं भी अल्सर है वो हील नहीं हो रहा है, जैसे हम बोल सकते हैं आपका वेरिकोज अल्सर की बात कर सकते हैं, हील नहीं हो रहा है, डायबिटिक अल्सर हो गया, और कोई सा भी ऐसा अल्सर है जो हील नहीं हो पा रहा है, तो उसकी हीलिंग को इम्प्रूव करने के लिए symphytum से अच्छी कोई दवा नहीं है। आपको बता दूं मैं की, की नोट कि बॉडी में कहीं भी हीलिंग प्रोसेस स्लो हो गई है, हीलिंग प्रोसेस स्लो हो गई है, तो हीलिंग प्रोसेस को बढ़ाने के लिए एक ही दवा है homeopathy में, symphytum. तो symphytum का काम क्या होता है, हीलिंग प्रोसेस को बढ़ाना। चाहे वो कोई भी प्रोसेस, कोई भी हीलिंग करानी हो, चाहे वुंड हीलिंग, स्किन हीलिंग, आपकी जॉइंट हीलिंग, मतलब वो हीलिंग प्रोसेस को बढ़ाती है, आपकी बॉडी के अंदर जो सेल्स की ग्रोथ को इम्प्रूव करती है ताकि हीलिंग प्रॉपर हो जाए, नॉर्मल सेल्स की ग्रोथ को इम्प्रूव करती है, एक हीलर के रूप में काम करती है। symphytum बेस्ट मेडिसिन है। आपको यदि लगता है कि बॉडी में हीलिंग नहीं हो रही है, प्रॉपर बॉडी की रिकवरी नहीं हो रही है, तो आपको देना है symphytum, वो कोई भी कंडीशन हो। और जैसे मैंने आपको बताया कि यदि अल्सर में हीलिंग की प्रोसेस नहीं हो रही है, वुंड में हीलिंग की प्रोसेस नहीं हो रही है, जॉइंट में हीलिंग, तो हम क्या दे रहे हैं, symphytum. Symphytum एक्चुअली में क्या कर रहे हैं, नई सेल को फॉर्म करवा रही है। तो आप कहीं भी, आप बोन में तो सोच सकते हैं, इसके अलावा बॉडी में कहीं भी आप ये कर सकते हैं। ठीक है, तो अल्सर की सरफेस को फॉर्म करने में हेल्प करती है, स्टिमुलेट करती है। इसके अलावा बात करेंगे लोकली भी इसको यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पर भी वुंड है वहाँ भी इसको लोकल यूज़ कर सकते हैं, जहाँ भी अल्सर है वहाँ भी लोकल इसको यूज़ कर सकते हैं, वॉश करके क्लीनिंग करने के लिए। जहाँ पर आपको हड्डी में चोट लग गई है, यदि आपको बोन में चोट लग गई है और बोन में बहुत अधिक दर्द हो रहा है, बोन में चोट लग गई है, बोन में बहुत अधिक दर्द हो रहा है, बोन टूटी नहीं है लेकिन बोन में दर्द हो रहा है, तो आप symphytum पिलाइए और साथ में symphytum को तेल में मिला के वहाँ लगा भी सकते हैं, ठीक है। यदि आपके हील में दर्द हो रहा है, आपके ये पेशेंट आते होंगे हील में बहुत अधिक पेन होता है, तो आप गुनगुना पानी लीजिए, मदर टिंचर की दस बूंद डालिए और पानी में पैर डुबो के रख दीजिए, आपका जो हील का पेन है वो भी ठीक होगा और साथ में उसको symphytum पिलाइए, ठीक है। इसके अलावा आप देखते हो कई लोग, कई फीमेल के जो हील में हड्डी बढ़ जाती है, ये हम बोल सकते हैं वहाँ पर उनको टेंडॉन्स का इंजरी या टेंडॉन सेंसिटिव हो जाते हैं, उनको नीचे तलवे में बहुत अधिक दर्द होता है, तब भी आप symphytum यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट आपको देता है, ठीक। तो इन इतनी इंपॉर्टेंट क्लिनिकल कंडीशंस में आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जहां आपको जोड़ों में दर्द है वहाँ भी लगा सकते हैं, हड्डी में दर्द है वहाँ भी लगा सकते हैं। और इसके अलावा कुल मिला के बोलूँगा, बॉडी में यदि कोई भी नई सेल को प्रोड्यूस करना है, बॉडी के अंदर यदि कोई भी नई सेल को प्रोड्यूस करना है, नई सेल प्रोड्यूस करना मतलब वहाँ पर हीलिंग के प्रोसेस करवाना है, तो symphytum से अच्छी कोई मेडिसिन नहीं होती है जो बॉडी में हीलिंग की प्रोसेस को इम्प्रूव करती है। यदि किसी को लंग्स, एग्जाम्पल और देख सकते हैं, जैसे कि लंग्स ट्यूबरकुलोसिस किसी को हो गया है, तो वहाँ की सेल बहुत डेड हो गई अंदर की, तो उन सेल्स को भी, लंग्स की पैरेन्काइमा सेल्स को जल्दी जल्दी ठीक करना है, वहाँ हीलिंग की प्रोसेस लेके आना है, तो आप symphytum यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इस तरीके से सोचता हूँ कि एक बेस्ट हीलर जो मेडिसिन है वो है आपकी symphytum, जो आपके दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है प्लीज़ लाइक करें, इसके अलावा कमेंट करें ताकि मुझे लग रहा है, लगे कि जो वीडियो है मैं आपको बता पा रहा हूँ, सही इन्फॉर्मेशन दे पा रहा हूँ।